उके अलो प्रेंट कैसे वह आप सब में विशी और आप देख रहें बाउन टू इन्वेश यूट्यूब चैनल आज के इस वीडियो में कल यानि कि 24 डिसेंबर की इंट्राइडे वाच लिश्ट देखेंगे उसमें देखेंगे कौन से स्टोक आपके बाइंग साइड होंगे कौन से स्टोक अगर सेलिंग साइड होगे तो आपको आईडिया आगे कि कौन से स्टोक में आप बाइ कर सकते हो कौन से स्टोक में सेल कर सकते हो दोस्तों अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिए क्यूंकि हम ऐसे वीडिए जो हरोज हर दिन लेते आते और जब आज उमें घंटे वाला बटन है उसे ज़रूर दबा दिजिए जिसको आपको अमरी नोटिफिक्शन सबसे पहले मिल जाए तो जो हमारा पहला स्टोक है वो है मारी को अभी मारी को क्यों है तो नॉर्मली बात है कि वन डे के टा प्रोपर उपर निकल जाता है तब आप इसमें बाइङ कर सकते हो अगर ये कलसा हो गया तब आप इसमें ले सकते हो तो जो Hemmaara पहला स्टोक तो अगर यह इसको ब्रेक करके उपर निकल जाता है तब आप इसमें बाइंग पोजिशन बना सकते हो कल के लिए बाद में जो हमारा दूसरा श्टोक है वो देख लेते हैं तो इंडिस्टिंग बैंग हमारा दूसरा श्टोक है अभी यह क्यों है तो आप देख रहे हो यह कितने टाइम से एक वन रेंज में फसा हुआ है मतलब एक चैनल टाइप जेतनी रेंज होती है उसमें फसा हुआ है तो अगर यह इसको ब्रेक करके उपर निकल गया तब मैं इसमें अपनी बाइंग पोजीशन बनाओंगा अगर यह कल ब्रेक हुआ परसो ब्रेक हो तो मैं इसको वेट करूँगा अगर मेरे को यह proper breakout देखे अपसज निकल जाता है तब मैं इसमें buying करूंगा यह देखते कल क्योंकि क्या होता है इसा नहीं होता देखू मैं आज भी इसको वोच करा तो मेरे को लगा आज यह break कर देखा लेकिन नहीं break कर पाया तो हो सकता है कि कल breakout करें परसो breakout करें तो आप इसको लेके जाओ जेस दिन यह breakout करता है प्रोपर तरिके से उस दिन आप इसमें entry ले सकते हो इसके बाद का जो stock है वो देख लेते हैं इसके बाद जो हमारा stock है वो है HDFC only HDFC क्यों है नॉर्मल ही बात है हमारे demand zone से up जाता हुआ द पर आप इसको जब 15 मेंट पर करोगे ने तब आपको आईडिया आएगा तो मैं इसको 15 मेंट पर कर लेता हूँ तो आप देख रहे हो पंदर मेंट जो लास्ट के 30 मीने तो आप देखो जो लास्ट के 30 मेंट है एक number मुह दिया देखो एक suddenly आप मुह आया बाद में second candle भी आ देखो अगर आपको क्या है कि ए अपरेटी मिलती तब आप इसमें बाइक कर सकते हो जो इसका बात का लिभायतर, भात का लाए तो उसके बात का जो keo के वह है, अधानी पोर्ट, हमारे सेल लिष्ट में सेल लिश्ट में क्यू है वह देख लेते हैं, तो आप देख रहे हो अधानी पोर्ट में वनवर्स का चार्ट है, तो आपको इसमें किया आएक एक downtrend मिला, बार में अगर मेरे को कल इसमें opportunity मिली तो मैं इसमें sell कर सकता हूँ बाद में जो मारा next stock है वो देख लेते हैं जो next and आखरी stock है वो है SEC SEC क्यों है तो normal बात है आपको एक क्या है की नीचे से up जाता हो दिखरा है बाद में क्या है कि आख consolidate किया और इसमें क्या है कि triangle बनाए और triangle का breakout आज हो चुका है और वो breakout होने के बाद आपको इसमें क्या है कि proper तरीके से एक up ट्रेंड मिलता है तब आप इसमें position बना सकते हो सकता है कल ये क्या करे थोड़ा up जाए बाद में इदर retrace भी कर दे वो आपको देखने को पता चलेगा कि ये retrace करा है या upset जा रहा है वो आपको समझना पड़ेगा अगर नहीं आता है तो अगर आता है तो कोई दिक्कत है नहीं अगर ये आपको proper up ट्रेंड में मिल जाए तब आप इसमें buying कर सकते हो तो आप इसके retrace या pullback का wait कीजिए उसके बाद जो ये horizontal line पे कोई support लेकर उपर जाता है तब आप इसमें buy कर सकते हो इन simple जो हमारा ACC है वो buying list में है ये थे हमारे stock कल के लिए intraday के लिए इसमें हमने देखा मारी को buy side के लिए industry buying buy side के लिए HDFC buy side के लिए बाद में हमारा ACC वो भी buy side है only एक ही stock है जो sell side है वो है अदानी port तो आपको इसमें देखो अगर buy side वाले stock में buy side opportunity मिलती है तब आप इसमें buy करो sell side वाले stock में sell side opportunity मिलती है तब आप इसमें sell कीजिए आपका अपना risk होगा तो आप अपनी analysis के basis पे एंट्रिया exit ले सकते हो तो यह था हमारा चोटा सा वीडियो कल के वोचलिस्ट के लिए अगर यह वीडियो आपको कई से भी अच्छा लगा हो तो प्लेज यारो like comment and subscribe कर देना आप like comment करोगे तभी तो हमें motivation मिलेगा और अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए टटा गुडबाई जाई हिन